Hey guys, Tushar here, welcome to SmartBakers. So guys, आज हमारे किचन में बन रहे हैं Boiled Rice. आप सोचेंगे कि आपके लिए Boiled Rice जैसी सिंपल रेसिपी क्यों? ये रेसिपी गाइस उन Students के लिए है जिन्होंने आज तक कभी चावल नहीं बनाए हैं, तो उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हल हो गया कि उनको कितनी क्वांटिटी में चावल लेने हैं, कितनी क्वांटिटी में पानी लेना है और कितनी विसल दिलवानी है। तो Boiled Rice बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास के करीब चावल ले लिए हैं। आपको जितने खाने हो क्वांटिटी के हिसाब से आप अपना ले लीजिएगा। इसके बाद मैंने इस चावल को 20 मिनट के लिए भिगो के रख दिया था। तो ये मैंने यहाँ पर बासमती के चावल यूज़ किए हैं। 20 मिनट के भिगोने के बाद इसे हम 2 से 4 बार धो लेंगे इस तरीके से। मैंने यहाँ पर ये चावल 2 से 4 बार अच्छे से वॉश कर लिए हैं। अब हम अपना एक कुकर लेंगे। मैंने यहाँ पर छोटे कुकर का इस्तेमाल किया है और इसमें हम डालेंगे 2.5 गिलास के करीब पानी। देखिए मैंने 1.5 गिलास चावल लिए, उसे 20 मिनट तक सोख भी किया है, इसीलिए मैं यहाँ पर 2.5 गिलास पानी डालूँगा। ठीक है, तो 2.5 गिलास पानी डाल देने के बाद अपने धुले हुए चावल इसमें हम डाल देंगे और फिर हम डालेंगे इसमें 2 टीस्पून नमक, या फिर स्वाद के अनुसार देख लीजिएगा आपको कितना नमक खाना है। बस अब कुछ नहीं करना, आपको गैस चलाना है और अपना कुकर गैस पर चढ़ा देना है और इस कुकर का ढक्कन कर दीजिए बंद। अब इसे हाई फ्लेम पर पकाइए 3 सीटी आने तक। 3 सीटी आने आते ही, तीसरी सीटी आते ही गैस को बंद कर दीजिए। ये देखिए हमारी 3 सीटी आ चुकी है। ये मैंने यहाँ पर छोटा कुकर इस्तेमाल किया है इसीलिए 3 सीटी। अगर आप बड़ा कुकर ले रहे हैं तो सिर्फ 1 सीटी दिलवाइएगा। तो लीजिए, और 3 सीटी आने के बाद इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। 15 मिनट बाद आप कुकर का ढक्कन खोलिए और आपको आपके चावल तैयार मिलेंगे। ये देखिए कितने खिले खिले एकदम परफेक्ट, एक एक दाना इसका बिल्कुल सेवइयों की तरह लग रहा है। इस तरह के राइस बनकर हमारे तैयार हुए हैं Boiled Rice. तो अब मैं क्या करूँगा, खोलने के बाद इसे 10 मिनट के लिए थोड़ा सा ढक्कन ऐसे ही रखकर छोड़ दूंगा। अगर आप एकदम से ढक के रख देंगे तो वो भत हो सकते हैं। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे प्लेट में। आप देख सकते हैं एकदम खिले खिले राइस बनकर हमारे तैयार हुए हैं। अगर मेज़रमेंट सही हो पानी और चावल का तो हमारे राइस कभी भी ख़राब नहीं हो सकते। तो लीजिए हमारे Boiled Rice बनकर तैयार हैं। तो बताइए Students या जो भी वीडियो देख रहे हैं आपके लिए रेसिपी कितनी हेल्पफुल रही। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल SmartBakers को सब्सक्राइब करें। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.